तो दोस्तों, spider-man एक्सप्लेन सीरीज के इस एपिसोड में हम बात करने वाले हैं सन 2021 की Spider-Man no way home movie के बारे में। tom holland की ये latest MCU movie one of the best super hero film और अब तक की सबसे बढ़िया spider-man मूवी है। इस मूवी में पीटर पार्कर का सामना होता है दूसरे spider-man की यूनिवर्स के कई सारे विलेन से, जिनकी कहानी मैं अपनी पिछली वीडियोस में समझा चुका हूँ। इसीलिए इस मूवी को अच्छी तरह समझने के लिए उन वीडियोस को ज़रूर देखिए। आज मैं Spider-Man no way home movie को शॉर्ट में एक्सप्लेन करूंगा, तो बिना किसी देरी के आइए देखते हैं। ये फिल्म वहीं से शुरू होती है जहां पर Spider-Man far from home खत्म हुई थी। मिस्टीरियो ने मरने से पहले एक न्यूज़ चैनल के जरिए सबसे ये झूठ बोल दिया था कि spider-man ने उसे मारा और उसने ड्रोन से तबाही फैलाई। इसके साथ ही मिस्टीरियो ने spider-man की असली पहचान भी सबको बता दी थी। इस वजह से पुलिस वाले पीटर को अरेस्ट कर लेते हैं और उससे और उसके करीबी लोगों से बहुत पूछताछ करते हैं। इसके अलावा शहर के आधे लोग भी पीटर के खिलाफ हो गए थे, क्योंकि उन्हें लग रहा था कि मिस्टीरियो एक अच्छा आदमी था जिसे spider-man ने मार दिया। इस पुलिस केस को सॉल्व करने के लिए पीटर की आंट मे मैट मर्डॉक नाम के एक अच्छे वकील को बुलाती है, जो कि काफी मुश्किल से पीटर और उसके दोस्तों पर से सारे लीगल चार्जेस हटवा देता है। इससे वो कानूनी कार्रवाई से तो बच जाते हैं, पर जनता ने अभी भी उन्हें माफ नहीं किया था। इससे पीटर का अपने घर में रहना भी मुश्किल हो गया था। इसीलिए वो सेफ्टी के लिए आंट मे के साथ हैप्पी के घर में रहने चला जाता है। इस सब के बीच पीटर और उसके दोस्तों की स्कूल की पढ़ाई अब खत्म होने वाली थी और उनके कॉलेज एडमिशन का टाइम आ गया था। लेकिन हाल ही में हुई कंट्रोवर्सी की वजह से कोई भी कॉलेज उन तीनों को एडमिशन नहीं दे रहा था। इस सब से पीटर बहुत परेशान हो जाता है, क्योंकि उसकी असलियत सामने आने से उसके साथ साथ उसके दोस्तों का भी करियर खतरे में आ गया था। इसीलिए पीटर इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ढूंढना शुरू करता है और तब उसे doctor strange की याद आती है, क्योंकि doctor strange एक बहुत बड़े जादूगर थे और वो न्यूयॉर्क शहर में ही रहते थे। इसीलिए पीटर उनसे मदद मांगने के लिए सैंक्टम सैंक्टोरम में जाता है और वो उन्हें बोलता है कि क्या वो अपने जादू से मिस्टीरियो वाली उस घटना को बदल सकते हैं। लेकिन doctor strange के पास अब टाइम स्टोन नहीं था, इसीलिए वो उस सच को बदल तो नहीं सकते थे, पर उनके पास इस परेशानी का एक दूसरा हल था। इस काम के लिए वो सबकी याददाश्त भुलाने वाला मंत्र इस्तेमाल करने का सोचते हैं, जिससे सब ये भूल जाएंगे कि पीटर पार्कर spider-man है। फिर doctor strange पीटर को लेकर एक तहखाने में जाते हैं और वहां वो अपना जादू करना शुरू करते हैं। लेकिन जब वो अपना मंत्र पढ़ना शुरू करते हैं तब पीटर को ये समझ में आता है कि उससे हर कोई ये भूल जाएगा कि वो spider-man है, जबकि पीटर ये चाहता था कि वो बात कुछ लोगों को याद रहे। इसीलिए वो doctor strange को बार बार बीच में रोककर उन्हें वो मंत्र बदलने के लिए बोलता है और इसी वजह से doctor strange का ध्यान भटक जाता है और वो मंत्र उनके काबू से बाहर हो जाता है, जिससे पूरे मल्टीवर्स पे असर पड़ने लगता है। इसीलिए doctor strange उस जादू को बीच में ही रोककर उस मंत्र को कैद कर देते हैं और क्योंकि वो काम सही तरीके से पूरा नहीं हो पाया था, इसीलिए कोई भी ये नहीं भूला था कि पीटर पार्कर spider-man है। उल्टा उससे एक नई मुसीबत खड़ी हो गई। पीटर के उस मंत्र में छेड़छाड़ करने की वजह से हर यूनिवर्स के वो लोग जिन्हें ये मालूम था कि पीटर पार्कर spider-man है, वो इस यूनिवर्स में आने लग गए थे। वो तो doctor strange ने उस जादू को बीच में ही रोक दिया था, इसीलिए कुछ ही लोग यहाँ आ पाए थे। लेकिन पीटर और doctor strange को इस बारे में मालूम नहीं पड़ा, इसीलिए वो उस बात को भुलाकर अपने अपने काम में लग जाते हैं। इसके बाद पीटर अपने दोस्तों के एडमिशन्स के लिए MIT college की एडमिनिस्ट्रेटर से मिलने जाता है ताकि वो उनसे बात करके किसी तरह अपने दोस्तों को एडमिशन दिलवा सके। लेकिन तभी अचानक वहां पर एक अलग यूनिवर्स का आदमी आ जाता है, जो था ऑटो ऑक्टेवियस यानी doctor octopus, जो कि अपने यूनिवर्स में spider-man से लड़ाई के दौरान मारा गया था। लेकिन doctor strange के उस जादू की वजह से वो मरने से पहले ही इस यूनिवर्स में आ गया, क्योंकि वो ये जानता था कि पीटर पार्कर spider-man है। इस यूनिवर्स में आने के बाद ऑक्टेवियस थोड़ा हैरान था और उसे ये नहीं मालूम था कि वो एक अलग यूनिवर्स में पहुंच गया है। इसीलिए जब वो इस यूनिवर्स के पीटर को spider-man के सूट में देखता है तो वो उसे अपना वाला spider-man समझकर उससे लड़ना शुरू कर देता है। लेकिन पीटर को ये समझ में नहीं आ रहा था कि वो आदमी कौन है और वो उस पर हमला क्यों कर रहा है। फिर भी वो उससे लड़ता है और MIT की एडमिन को बचाने की कोशिश करता है। फिर doctor octopus पीटर को पकड़कर उसके आयरन स्पाइडर सूट को तोड़ देता है और उसके कुछ नैनो पार्टिकल्स अपने टेंटिकल्स में एब्जॉर्ब कर लेता है। इससे पीटर का नकाब उतर जाता है और तब उसका चेहरा देखकर doctor octopus को ये समझ में आता है कि ये वो spider-man नहीं है जिसे वो जानता था। इसी दौरान पीटर को ये पता चलता है कि वो अब doctor octopus के टेंटिकल्स को कंट्रोल कर सकता है, क्योंकि उसका आर्मर उन टेंटिकल्स से कनेक्ट हो गया था। इसीलिए वो doctor octopus को अपने काबू में करके MIT के एडमिन को बचा लेता है। इससे वो बहुत खुश हो जाती है और वो पीटर और उसके दोस्तों को कॉलेज में एडमिशन देने के लिए तैयार हो जाती है। फिर उस एडमिन के वहां से जाने के बाद उस जगह पर नॉर्मन ऑसबॉर्न यानी green goblin आ जाता है, जो कि doctor octopus के यूनिवर्स का ही एक आदमी था और वो भी spider-man से लड़ते हुए मारा गया था। और क्योंकि नॉर्मन भी spider-man की असलियत जानता था, इसीलिए वो भी उस मंत्र की वजह से मरने से पहले ही यहाँ टेलीपोर्ट हो गया। फिर वो पीटर और ऑक्टेवियस पे हमला करता है, लेकिन तभी doctor strange उन दोनों को वहां से निकाल के सैंक्टम सैंक्टोरम में ला लेते हैं और वहां वो ऑक्टेवियस को कैद कर देते हैं। उस जगह पर doctor strange ने पहले से ही कर्ट कॉनर्स यानी lizard को कैद करके रखा था, जो कि एक अलग यूनिवर्स के spider-man का दुश्मन था। फिर doctor strange पीटर को बताते हैं कि उस मंत्र में गड़बड़ होने की वजह से मल्टीवर्स के कई सारे लोग यहाँ आ गए हैं और उन्हें जैसे ही इस बारे में पता चला था तो उन्होंने तुरंत जाकर lizard को पकड़ लिया था। और अब वो ये चाहते थे कि पीटर उन बाकी लोगों को ढूंढकर पकड़ना शुरू करे ताकि वो दूसरी यूनिवर्स के विजिटर्स यहाँ कोई हंगामा ना करे। इस काम के लिए doctor strange पीटर को एक मैजिकल वेब शूटर देते हैं जिससे कि वो उन लोगों को कैद कर सके। और doctor strange उस मंत्र को पलटने की तैयारी करते हैं ताकि वो उन विजिटर्स को वापस भेज सके। इसके बाद पीटर नेड और एमजे को सैंक्टम में लेकर आता है ताकि वो उनकी मदद से अपना काम जल्दी कर सके।
फिर तलाश करने पर उन तीनों को पता चलता है कि शहर के बाहर एक पावर प्लांट के पास कोई अजीब हलचल हो रही है, इसीलिए पीटर वहां छानबीन करने के लिए जाता है और तब उसका सामना होता है मैक्स डिलन यानी electro से, जो कि lizard के यूनिवर्स का ही एक आदमी था और वो spider-man से लड़ते हुए मारा गया था। वैसे तो electro ने कभी spider-man का चेहरा नहीं देखा था, लेकिन उसे कहीं से spider-man का नाम पता चल गया था, इसीलिए वो मंत्र उस पर भी काम कर गया और वो इस यूनिवर्स में आ गया। फिर जब पीटर उसे पकड़ने की कोशिश करता है तो electro उस पर हमला करने लग जाता है और उस पावर प्लांट की एनर्जी एब्जॉर्ब करने से electro की शक्ति बहुत बढ़ गई थी, इसीलिए वो पीटर पे भारी पड़ रहा था। लेकिन तभी वहां पर फ्लिंट मार्को यानी sandman आ जाता है और वो पीटर की हेल्प करता है। sandman green goblin और doctor octopus के यूनिवर्स का एक आदमी था जो कि पहले spider-man का दुश्मन था, पर बाद में उसकी पीटर से दोस्ती हो गई थी। फ्लिंट को ये नहीं मालूम था कि वो एक अलग यूनिवर्स में आ गया है, इसीलिए वो इस spider-man को अपना वाला पीटर समझ के उसकी मदद करने लग जाता है। फिर वो दोनों मिलकर electro से लड़ते हैं और जैसे ही पीटर उस पावर प्लांट का कनेक्शन काटता है तो electro की शक्ति बहुत कम हो जाती है और वो इंसानी रूप में आ जाता है। फिर पीटर मैक्स और फ्लिंट को समझाता है कि वो दोनों उसकी वजह से एक अलग यूनिवर्स में आ गए हैं और वो उन दोनों को सैंक्टम भेज के कैद कर देता है। दूसरी तरफ नॉर्मन ऑसबॉर्न का गॉब्लिन वाला रूप शांत हो गया था और उसे होश आ गया था। नॉर्मन ये नई जगह देखकर हैरान हो जाता है, लेकिन गॉब्लिन ये समझ गया था कि ये एक अलग दुनिया है। वो नॉर्मन को बोलता है कि उन्हें इस दुनिया पर कब्जा करना चाहिए, पर नॉर्मन पहले से ही गॉब्लिन से परेशान था, इसीलिए वो घबराकर वहां से भाग जाता है। फिर नॉर्मन शहर में भटकते हुए फीस्ट नाम की एक चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन में पहुंच जाता है, जहां पर पीटर की आंट में काम करती थी। वहां जब आंट में नॉर्मन से मिलती है तो उसकी बातों से उन्हें समझ में आ जाता है कि वो उन्हीं विजिटर्स में से एक है जिसकी पीटर को तलाश है, इसीलिए वो पीटर को वहां बुलाती है। फिर नॉर्मन उन दोनों को अपनी परेशानी बताता है कि कैसे उसके ऊपर गॉब्लिन हावी हो जाता है और लोगों को नुकसान पहुंचाता है। इसके अलावा आंट मे को पीटर से ये भी पता चल गया था कि बाकी विजिटर्स को भी कोई ना कोई फिजिकल या मेंटल प्रॉब्लम है, इसीलिए वो पीटर को बोलती है कि उसे उन लोगों को घर वापस भेजने से पहले उनका इलाज करना चाहिए, जिसके लिए पीटर तैयार हो जाता है। फिर वो नॉर्मन को सैंक्टम में लेकर जाता है। वहां पर जब सभी विजिटर्स आपस में बात करते हैं तो उन्हें पता चलता है कि उन पांचों में से तीन लोग यानी नॉर्मन ऑसबॉर्न, ऑटो ऑक्टेवियस और मैक्स डिलन, ये तीनों अपने यूनिवर्स में मरने वाले थे, लेकिन वो मरने से पहले ही यहाँ पहुंच गए और अगर उन्हें वापस भेजा गया तो वो वहां जाते ही मर जाएंगे, इसीलिए वो सब घबरा जाते हैं। और तब पीटर को भी लगता है कि उसे उन सब की मदद करनी चाहिए, पर तभी doctor strange एक मैजिकल बॉक्स लेकर वहां आते हैं जिसमें उन्होंने उस गलत मंत्र को बंद किया था।
और वो उस बॉक्स से उस मंत्र को पलटने वाले थे जिससे सभी विजिटर्स वापस अपने यूनिवर्स में जाने वाले थे। लेकिन पीटर उन सबको बचाना चाहता था, पर doctor strange का ये मानना था कि मल्टीवर्स की स्टेबिलिटी के लिए उनका मरना जरूरी है। इसके बावजूद भी पीटर उनसे वो बॉक्स छीन लेता है और वो वहां से भाग जाता है। फिर doctor strange उसका पीछा करते हैं और वो उससे वो बॉक्स हासिल करने के लिए उसे मिरर डायमेंशन में लेकर चले जाते हैं। वहां पर काफी देर उनके बीच पकड़ा पकड़ी चलती है, लेकिन आखिर में पीटर मिरर डायमेंशन की ज्योमेट्री को समझ के doctor strange को वहां अपने जाल में फंसा देता है। फिर वो उनकी स्लिंग रिंग छीन लेता है और वो वापस अपनी दुनिया में आ जाता है। फिर पीटर उन सब लोगों को बोलता है कि वो अपनी टेक्नोलॉजी से उनका इलाज कर सकता है ताकि वापस लौटने के बाद उनकी किस्मत बदल जाए। फिर वो नेड को वो स्लिंग रिंग और एमजे को वो मैजिकल बॉक्स संभालने के लिए देता है। इसके बाद पीटर आंट मे के साथ मिलकर उन सब विजिटर्स को हैप्पी के घर ले जाता है। हैप्पी के घर में स्टार्क इंडस्ट्रीज का एक फैब्रिकेटर था जो कि आर्क रिएक्टर से चलता था और वो फैब्रिकेटर कुछ भी डिजाइन कर सकता था। पीटर उस मशीन से सबके लिए एंटीडोट बनाना चाहता था, लेकिन कर्ट कॉनर्स यानी lizard को पीटर के प्लान पर भरोसा नहीं था, इसीलिए वो घर में जाने की बजाय नीचे ही एक ट्रक में रुकता है और वो उस प्लान के फेल होने का इंतजार करता है। उधर पीटर उस फैब्रिकेटर से doctor octopus के टेंटिकल्स की स्टडी करता है, जिससे उसे ये पता चलता है कि उन टेंटिकल्स में लगी इनहिबिटर चिप अब काम नहीं कर रही है। इसी वजह से उसकी एआई ऑक्टेवियस के दिमाग पर हावी हो गई है और वो बुरा बन गया है। इसीलिए पीटर एक नई इनहिबिटर चिप बनाता है और वो जैसे ही उस चिप को टेंटिकल्स में लगाता है तो उससे ऑक्टेवियस का दिमाग ठीक हो जाता है और वो फिर से अच्छा आदमी बन जाता है। फिर पीटर उसके टेंटिकल्स में से अपना नैनो सूट निकाल लेता है और वो ऑक्टेवियस को आज़ाद कर देता है। इसके बाद electro का भी डिवाइस तैयार हो जाता है जिसे पीटर उसकी बॉडी पर लगाता है। उस न्यूट्रलाइजर से कुछ ही देर में electro की पूरी पावर निकल जाने वाली थी। तब तक पीटर किसी और का एंटीडोट बनाने लगता है, लेकिन तभी उसे अपने स्पाइडर सेंस से वहां खतरा महसूस होता है और उसे पता चलता है कि नॉर्मन पर फिर से गॉब्लिन हावी हो गया है, जो कि पीटर को बोलता है कि उसे अपना इलाज नहीं करवाना और वो बाकी लोगों को भी भड़काना शुरू करता है। और उसकी बातें सुनकर electro भी बहक जाता है और वो अपने उस न्यूट्रलाइजर को निकाल देता है। फिर वो उस फैब्रिकेटर का आर्क रिएक्टर निकालकर वहां से भाग जाता है। उधर गॉब्लिन पीटर से लड़ना शुरू कर देता है। इस हंगामे की वजह से sandman, doctor octopus और lizard वहां से भाग जाते हैं। फिर गॉब्लिन और पीटर में बहुत खतरनाक लड़ाई होती है जिसमें गॉब्लिन ज्यादा ताकतवर साबित होता है और वो पीटर को बुरी तरह घायल कर देता है। फिर वो उसे मारने की कोशिश करता है, लेकिन तभी आंट मे वहां आकर गॉब्लिन को एंटीडोट का इंजेक्शन लगा देती है, लेकिन वो एंटीडोट पूरी तरह तैयार नहीं हुआ था, इसीलिए वो काम नहीं करता। और तब गॉब्लिन अपना ग्लाइडर वहां बुलाकर उससे आंट मे पर हमला कर देता है और वो उस जगह को तबाह करके भाग जाता है।
उस हमले की वजह से आंट मे बहुत घायल हो गई थी और ये देखकर पीटर को अपने प्लान पर बहुत पछतावा हो रहा था। लेकिन आंट मे उसे समझाती है कि उसने कोई गलत काम नहीं किया और उसे हमेशा दूसरों की मदद करनी चाहिए, क्योंकि बड़ी ताकत के साथ बड़ी जिम्मेदारी भी आती है। ये सब कहने के बाद आंट मे मर जाती है। उस जगह पर हुई तबाही की वजह से पुलिस वाले वहां आ जाते हैं और वो पीटर को पकड़ने की कोशिश करते हैं, इसीलिए वो वहां से भाग जाता है। दूसरी तरफ नेड और एमजे को न्यूज़ से ये पता चल गया था कि आंट मे मर चुकी है। वो दोनों पीटर का इंतजार कर रहे थे, पर वो काफी देर से गायब था। तभी नेड गलती से doctor strange की रिंग से एक पोर्टल खोल देता है, क्योंकि नेड के अंदर जादूगर वाली खूबी थी, इसीलिए वो ऐसा कर पाया। फिर वो उस रिंग से पीटर को ढूंढने के लिए एक पोर्टल बनाता है, पर उससे उन्हें एक दूसरा पीटर पार्कर मिल जाता है जो कि lizard और electro के यूनिवर्स का spider-man था। doctor strange के उस मंत्र की वजह से वो लोग इस यूनिवर्स में आ गए थे जो कि जानते थे कि पीटर पार्कर spider-man है, और क्योंकि खुद पीटर पार्कर भी ये जानता था कि वो spider-man है, इसीलिए दूसरी यूनिवर्स के spider-man भी इस यूनिवर्स में आ गए थे। फिर नेड अपने वाले पीटर को ढूंढने के लिए एक और पोर्टल खोलता है, तो उससे उन्हें एक और अलग पीटर मिल जाता है जो कि गॉब्लिन, ऑक्टेवियस और sandman की यूनिवर्स का spider-man था। फिर नेड और एमजे उन दोनों spider-man को अपनी पूरी प्रॉब्लम के बारे में बताते हैं, जिससे वो दोनों ये समझ जाते हैं कि इस यूनिवर्स के पीटर को उनकी ज़रूरत है। इसीलिए वो सब मिलकर पीटर को ढूंढते हैं, जो कि उन्हें अपनी स्कूल की छत पर बैठा हुआ मिलता है। और वो इतने अफसोस में था कि वो अब किसी का इलाज नहीं करना चाहता था और वो उस बॉक्स का इस्तेमाल करके सबको वापस भेजना चाहता था। लेकिन वो दोनों spider-man उसे समझाते हैं कि उन्होंने भी अपने करीबी लोगों को खोया है, इसीलिए वो उसका दर्द समझ सकते हैं और उसे वही काम करना चाहिए जो कि उसकी आंट मे ने कहा था, क्योंकि बड़ी ताकत के साथ बड़ी जिम्मेदारी भी आती है। इसीलिए पीटर उनकी बात मान लेता है और वो फिर से उन विजिटर्स का इलाज करने के लिए तैयार हो जाता है। इसके बाद वो सब मिलकर उनकी स्कूल की लेबोरेटरी में जाते हैं ताकि वहां पर वो अपना काम कर सके, और तीनों पीटर एक दूसरे को नया नाम देते हैं ताकि उन्हें आपस में कोई कंफ्यूजन ना हो। इस यूनिवर्स के spider-man को पीटर 1 कहा जाता है, गॉब्लिन और sandman वाले spider-man को पीटर 2 और lizard और electro वाले spider-man को पीटर 3 कहा जाता है। पीटर 1 ने हैप्पी के घर से बाकी लोगों के एंटीडोट अपने साथ ला लिए थे। हालांकि वो डिवाइस अब थोड़े टूट चुके थे, इसीलिए पीटर 1 sandman और electro के डिवाइस को रिपेयर करता है और पीटर 2 और पीटर 3 गॉब्लिन और lizard के लिए एंटीडोट सीरम बनाते हैं। और क्योंकि ये दोनों spider-man अपने अपने यूनिवर्स में उन दुश्मनों से लड़ चुके थे, इसीलिए उन्हें मालूम था कि उनका इलाज कैसे करना है। फिर अपना काम खत्म करने के बाद तीनों पीटर उन विजिटर्स से स्टैचू ऑफ लिबर्टी पर मिलने का फैसला करते हैं ताकि वहां वो उन्हें एंटीडोट दे सके। और उन्हें वहां बुलाने के लिए पीटर 1 एक न्यूज़ चैनल के जरिए उन्हें उस मैजिकल बॉक्स का लालच देता है ताकि वो डर के मारे वहां आ जाए।
फिर थोड़ी देर में ही electro वहां आ जाता है, जो कि अब उस आर्क रिएक्टर की वजह से बहुत ताकतवर बन गया था। वो वहां उस बॉक्स को तबाह करने के लिए आया था ताकि वो अपने यूनिवर्स में वापस ना जा पाए और मरने से बच जाए। इसके बाद lizard भी वहां आ जाता है। lizard को ये डाउट था कि वो भी वापस जाने के बाद मर सकता है, इसीलिए वो भी उस बॉक्स को तबाह करना चाहता था। फिर sandman भी वहां आता है, उसे भी वो बॉक्स चाहिए था, लेकिन वो उसे तबाह करने की बजाय उससे वापस अपने घर जाना चाहता था ताकि वो अपनी बेटी से मिल सके। लेकिन पीटर सबका इलाज करने के बाद ही उस बॉक्स को एक्टिवेट करने वाला था, पर sandman को बाकियों से कोई मतलब नहीं था, उसे बस अपनी फिक्र थी। उस बॉक्स को हासिल करने के लिए वो तीनों लोग तीनों spider-man से लड़ना शुरू कर देते हैं। पहले तो ये तीनों पीटर आपस में ठीक से कोऑर्डिनेट नहीं कर पाते, लेकिन बाद में वो एक टीम की तरह काम करते हैं और एक एक से निपटते हैं। सबसे पहले पीटर 2 sandman के डिवाइस से उसे न्यूट्रलाइज कर देता है, जिससे वो फिर से इंसान बन जाता है। इसके बाद पीटर 1 lizard पर उसके सीरम से हमला करता है, जिससे वो भी ठीक हो जाता है। लेकिन तीनों पीटर मिलकर भी electro को नहीं हरा पा रहे थे, क्योंकि वो अब बहुत शक्तिशाली बन गया था। पर तभी वहां doctor octopus आता है, जो कि अब अच्छा बन चुका था। वो अपने टेंटेकल से electro को पकड़कर उससे वो आर्क रिएक्टर छीन लेता है और फिर उस पर वो न्यूट्रलाइजर लगा देता है, जिससे मैक्स भी वापस एक आम इंसान बन जाता है। इसी दौरान नेड ने गलती से एक पोर्टल खोल दिया था, जिससे doctor strange मिरर डायमेंशन से बाहर आ जाते हैं और वो ये देखकर बहुत खुश होते हैं कि पीटर ने उन विजिटर्स को ठीक कर दिया। लेकिन तभी वहां पर गॉब्लिन आ जाता है और वो उस मैजिकल बॉक्स को अपने बॉम्ब से तबाह कर देता है, जिससे वो मंत्र आज़ाद हो जाता है और doctor strange फिर से उस मंत्र को कैद करने की कोशिश में लग जाते हैं। उधर पीटर 1 पहले से ही गॉब्लिन से काफी नाराज था, इसीलिए वो उससे लड़ना शुरू कर देता है और वो उसे जान से मारने की कोशिश करता है। लेकिन तभी पीटर 2 वहां आकर उसे रोक लेता है, जिससे वो थोड़ा शांत होता है और फिर वो पीटर 3 से एंटीडोट लेकर गॉब्लिन को ठीक कर देता है। दूसरी तरफ doctor strange उस मंत्र को संभाल नहीं पाते और वो उनकी पकड़ से छूट जाता है, जिससे उनकी यूनिवर्स में बहुत सारी दरार पड़ जाती है और उससे मल्टीवर्स का रास्ता खुल जाता है, जिसमें से अनगिनत लोग जो कि जानते थे कि पीटर पार्कर spider-man है, वो इस यूनिवर्स में आने के लिए तैयार हो जाते हैं। अब इस मुसीबत से निपटने का और कोई तरीका नहीं था, इसीलिए पीटर doctor strange को बोलता है कि वो एक नया मंत्र पढ़े, जिससे कि सब ये भूल जाए कि पीटर पार्कर कौन है, मतलब उस यूनिवर्स के पीटर पार्कर का अस्तित्व ही मिट जाए, ताकि वो लोग यहाँ ना आ पाए और जो यहाँ पहले से आ चुके हैं वो वापस चले जाए। फिर doctor strange उस नए मंत्र का इस्तेमाल करते हैं, जिससे मल्टीवर्स की वो दरारें भरने लगती है। इसी दौरान पीटर अपने दोस्तों से आखिरी बार मिलता है और वो उन दोनों spider-man से भी मिलकर उनका शुक्रिया अदा करता है। और फिर जैसे ही वो मंत्र पूरा होता है तो उससे सभी विजिटर्स और दोनों spider-man वापस अपने अपने यूनिवर्स में चले जाते हैं और इस दुनिया के सभी लोग भूल जाते हैं कि पीटर पार्कर कौन है। लेकिन spider-man को कोई नहीं भूला था, बस उन्हें spider-man की असलियत नहीं मालूम थी।
फिर कुछ हफ्ते बाद पीटर अपने दोस्तों से मिलने के लिए जाता है। वो उन्हें अपनी असलियत और उस घटना के बारे में बताने वहां गया था, लेकिन जब वो ये देखता है कि उसके दोस्तों का MIT में एडमिशन हो गया है और वो उसके बिना भी खुश है, तो वो उन्हें अपनी बात नहीं बताता ताकि उसकी वजह से वो फिर से कोई मुसीबत में ना फंस जाए। इसीलिए पीटर वहां से चला जाता है और वो एक किराए का घर लेकर अपनी नई जिंदगी शुरू करता है। और अब वो स्टार्क इंडस्ट्रीज के एडवांस सूट की बजाय खुद का बनाया हुआ एक सिंपल सूट पहनकर spider-man का फर्ज निभाने लग जाता है। मूवी के मिड क्रेडिट सीन में हमें एडी ब्रॉक नजर आता है, जो कि एक दूसरे यूनिवर्स का आदमी था और वो भी doctor strange की मंत्र की वजह से यहाँ आ गया था, क्योंकि एडी उस वक्त venom सिम्बियोट से जुड़ा हुआ था जिसे कई सारे यूनिवर्स का नॉलेज था और venom ये जानता था कि पीटर पार्कर spider-man है, इसीलिए उस पर भी वो मंत्र काम कर गया और venom के साथ जुड़े होने की वजह से एडी भी इस यूनिवर्स में आ गया। लेकिन एडी न्यूयॉर्क शहर की बजाय मैक्सिको पहुंच गया था, इसीलिए उसकी पीटर से मुलाकात नहीं हो पाई। फिर बाद में जब doctor strange ने वो नया मंत्र पढ़ा तो उससे एडी वापस अपने यूनिवर्स में चला गया, लेकिन उसके जाने के बाद भी उसकी बॉडी से निकला हुआ venom सिम्बियोट का एक हिस्सा इसी यूनिवर्स में रह जाता है। मूवी के पोस्ट क्रेडिट सीन में Doctor Strange in the Multiverse of Madness का टीजर दिखाया जाता है, जिसमें doctor strange की गलतियों के बुरे नतीजे उनके सामने आते हैं। तो दोस्तों, ये थी spider-Man no way home की एक्सप्लेनेशन वीडियो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करिए और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और इस बेल को दबाइए ताकि आपको हमारी वीडियोस सही टाइम पर मिल सके।
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me.